फाइनली हीरो ने अपनी xtreme 160R को इंडियन मार्केट के अंदर फोर वॉल्व इंजन के साथ में लॉन्च कर दिया है। काफ़ी लंबे टाइम से इस मोटरसाइकिल को टेस्ट होते हुए देखा जा रहा था और अब ये मोटरसाइकिल भारतीय बाज़ार के अंदर आ चुकी है, जिसके साथ में कंपनी का ये दावा है कि ये अपने सेगमेंट की सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट मोटरसाइकिल है। तो क्या कुछ आपको इस नई xtreme 160R के अंदर मिलने वाला है, सभी की बात करेंगे इस वीडियो में। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो लास्ट तक देखें, पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। साथ ही इस सेगमेंट में आने वाली सभी मोटरसाइकिल्स के साथ में हम इस मोटरसाइकिल को साइड बाय साइड कंपेयर भी करने वाले हैं और अगर आप वो कंपैरिजन मिस नहीं करना चाहते तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। बात करें क्या कुछ नया इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको मिलने वाला है और क्या कुछ पुराना मिलने वाला है और क्या है नए प्राइजेस, तो सबकी बात करेंगे। पहले बात करते हैं क्या कुछ आपको पुराना मिल रहा है। तो, तो जो बेसिक डिज़ाइन स्टाइल है वो आपको पुराने वाला ही मिलने वाला है। इसके अलावा कंपनी ने इसको तीन वेरिएंट में लॉन्च किया है। पहला वेरिएंट है स्टैंडर्ड, उसके बाद में है कनेक्टेड और टॉप वेरिएंट है प्रो। जो स्टैंडर्ड वेरिएंट है वो बेसिक 160R जो 2V already Indian market के अंदर सेल हो रही थी उसी के ऊपर है। सेम लुक्स डिज़ाइन आपको मिलेगा, सेम लाइटिंग सेटअप यूज़ किया गया है, एलईडी रखा गया है, headlamp, tail lamp, turn indicators को, और इसके अलावा जो मीटर कंसोल है वो भी आपको फुल डिजिटल यूनिट मिलता है, सेम है नेगेटिव बैकलाइट के साथ में। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको तीनों वेरिएंट्स में ही मिल जाएगी और टैंक साइज़ भी सिमिलर है, 12 लीटर का है। सीट की अगर मैं बात करूँ तो स्टैंडर्ड वेरिएंट के अंदर आपको सिंगल सीट यूनिट मिलेगी और अगर आप कनेक्टेड या फिर प्रो लेते हैं तो वहाँ पर आपको स्प्लिट सीट का ऑप्शन मिल जाता है और अगर आपको स्प्लिट सीट एक्सेसरी के तौर पर चाहिए तो वो आपको ऑप्शन मिलेगा और अगर अगर आप सिंगल सीट यूनिट लेना चाहते हो तो वो भी आप एज एन एक्सेसरी ले सकते हो। इसके साथ एक ज़बरदस्त ऑफर भी कंपनी दे रही है कि 30 जून तक अगर आप इस मोटरसाइकिल को बुक कराते हैं तो आपको कंपनी एक लेदर जैकेट भी इसके साथ में गिफ्ट करेगी और जुलाई से इसकी डिलीवरीज भी शुरू होने वाली हैं। बात करें इंजन के अंदर क्या अपडेट आया है तो कंपनी ने इसके इंजन को अपडेट किया है। इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको 160 सीसी का single cylinder oil cooled engine मिलेगा जो कि 16.9 पीएस की पावर और 14.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको देगा। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में बाइक आ रही है। सेगमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट मोटरसाइकिल का दावा किया जा रहा है इसके साथ में, क्योंकि इसका वज़न जो है वो काफ़ी अच्छा है। 144 केजी कर्व वेट के साथ में ये मोटरसाइकिल आ रही है, तो पावर टू वेट रेशियो इस मोटरसाइकिल के साथ काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है और अपने सेगमेंट की लाइटेस्ट मोटरसाइकिल ये होने वाली है। कॉम्पीट करने वाली है Bajaj Pulsar N one sixty, N S one sixty और T V S Apache R T R one sixty four V से। हालांकि यहाँ पर अभी भी apache 160 4v ऐसी मोटरसाइकिल है जो कि आपको कहीं ज़्यादा पावर देती है, 17.2 पी एस के आसपास आपको पावर ऑफर करती है, लेकिन उसका वेट ज़्यादा होने की वजह से पावर टू वेट रेशियो के मामले में एक्सट्रीम जो है थोड़ा सा आगे निकल जाएगी। इसके अलावा बड़ा अपडेट आपको सस्पेंशन सेटअप के अंदर भी मिलने वाला है। xtreme 160R के अंदर टॉप वेरिएंट्स में आपको यूएसडी सस्पेंशन मिलेगा फ्रंट में और रियर के अंदर मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। हालांकि स्टैंडर्ड वेरिएंट के अंदर आपको रेगुलर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही मिलने वाला है और सिटिंग कंफर्ट वगैरह के अंदर थोड़ा सा आपको चेंज मिलेगा, कुशनिंग वगैरह को थोड़ा कंपनी ने चेंज किया है बेटर कंफर्ट के लिए। इसके अलावा फोर वॉल्व इंजन के अंदर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, केवल इलेक्ट्रिक स्टार्ट मिलेगा। जबकि अगर आप टू वॉल्व इंजन लेते हैं तो उसके अंदर आपको इलेक्ट्रिक स्टार्ट के साथ साथ किक स्टार्ट भी मिल जाता है। और टू वॉल्व इंजन को कंपनी डिसकंटिन्यू नहीं कर रही है। जिन लोगों को टू वॉल्व इंजन चाहिए वो टू वॉल्व ले सकते हैं, जिनको फोर वॉल्व चाहिए वो फोर वॉल्व ले सकते हैं। कीमत की अगर मैं बात करूँ तो एक्सट्रीम टू वॉल्व जो है वो एक लाख सत्रह हज़ार रुपये एक शोरूम कीमत से शुरू होती है और एक लाख उनतीस हज़ार रुपये तक उसका स्टिल टू पॉइंट एडिशन आपको मिलेगा। बात करें नए फोर वॉल्व इंजन की तो एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये की एक शोरूम कीमत में आपको स्टैंडर्ड वेरिएंट मिलेगा, जहां पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको मिलेगी, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, यूएसडी नहीं होगा। और एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये में आप इसका कनेक्टेड वेरिएंट ले सकते हैं, जिसमें ब्लूटूथ कनेक्ट के साथ साथ एप्लीकेशन के थ्रू और ज़्यादा कनेक्टिविटी फीचर्स आपको मिलेंगे और यूएसडी सस्पेंशन और स्प्लिट सीट जैसा फीचर जो है वो ऐड हो जाएगा। इसके बाद में आपको प्रो वेरिएंट का ऑप्शन मिलेगा। तो तीन वेरिएंट हैं जो कि प्रो जो है वो एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये एक शोरूम कीमत में आपको मिलेगा। तो ये तीन वेरिएंट हैं। और कलर्स की मैं बात करूं तो चार कलर ऑप्शंस आपको इस मोटरसाइकिल में मिलने वाले हैं। जो स्टैंडर्ड है यानी कि टू वॉल्व इंजन है वो आपको पांच कलर ऑप्शंस के साथ में मिलता है, तो एक कलर यहाँ पर कम मिलेगा। हालांकि इसके कलर्स जो हैं वो थोड़े से ज़्यादा आपको अट्रैक्टिव लगेंगे रेगुलर जो टू वॉल्व इंजन आता है उसके मुकाबले। तो क्या कुछ आपको नया मिल रहा है xtreme 160 R 4V के अंदर वो मैंने आपको बताया। और जल्दी ही इस मोटरसाइकिल को हम साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे इस सेगमेंट में आने वाली दूसरी सभी मोटरसाइकिल्स के साथ में। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जिससे कि उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप उसको मिस ना कर पाएँ। अब इस वीडियो को तो यहीं पर एंड करते हैं और जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में।